अलो डियर स्टुडेंट्स तो एक बार फिर से प्रस्तूत है आप सभी के लिए फीजिक्स का एक बहुत ही यूनिक वेस्टन आप सभी विध्यार्थियों के लिए आपके सिलेबस से हट कर तो आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि यदि हमारे सोलर सिस्टम में यदि हमारे स जूपिटर यानि कि सबसे बड़ा प्लानेट सबसे बड़ा गरह अगर ब्रिहस्पति नहीं होता तो आखिर हमारे सौर मंडल पे हमारे प्रिथवी पे आखिर उसका क्या परभाव पड़ता तो आप देख सकते हैं कि हमारे प्रिथवी के पास ये जो आपका जूपिटर के मतलब ग्रेविटेशन के परभाव का अगर हम समझना चाहें तो देख सकते हैं कि जो जूपिटर है उसके अगल बगल जो एस्टेरोइड एस्टेरोइड का मतलब छुदर गरा जो कि बहुत बड़े-बड़े पत्थर रोटेट कर रहे है जिसको जूपिटर अपने ग्रेविटेशन से बांध करके रखे हुए है अगर जूपिटर नहीं होता तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे जो यह पत्थर दिख रहा है आपको यह सीधे अर्थ प्या करके गिरता और जब वर्थ प्या करके गिरता तो हम लोग का क्या हालत होता है यह आप लोग खुद समझ सकते हैं तीसी से आपने माल लगा सकते हैं कि जो जूपिटर यानि ब्रिहस पतिगर है हमारे प्रिथवी के लिए भी कितना उप्योगी है अगर यह नहीं होता तो यह जो बड़े बड़े पत्थर को बांध कर रखा हुए आपने गुर्तवा करसं से वो सीधे आकर के प्रिथवी पर गिरते और हमारा जीवन हमारे धरती पर से सारा जीव ही नस्ट हो जाता तो इस तरह से इसी तरह के और भी उनिक सवाल के लिए हमारे चैनल को सस्क्राइब करें और जुड़े गढ़वा जीले के नंबर वन कोचिंग संस्थान आइंस्टीन स्टेडी सरकल से